सबी को जेशु आज कलीसिया पवित्र क्रूस का विज्योत्सव पर मनाती है एक क्रूस विज्य का चिन्न कैसे हो सकता है पहली जमाने में क्रूस धंड का चिन्न था जो लोग गलती करते हैं उनको क्रूस दिया जाता था मगर जब प्रभु येशु को उस क्रूस में लिया गया कब से वो क्रूस का विज्य हो गया आज की सुस्वाचार में हम पढ़ते हैं प्रभु ईश्वर इस दुनिया को इतना प्यार किया कि वह अपने एक कलाउते पुत्र को इस दर्ती पर बेश दिया हमें और आपको बचाने के लिए हमें और आपको सुर्ग प्यदान करने के लिए और आज की दूसरा पार में हम पढ़ते हैं प्रभु येसु एक इश्र होने के बावजूत भी वह इस दर्ती पर आया हम लोगों जैसे दीन बना और क्रूस उठाए मेरे लिए और आपके लिए था कि में और आप सुर्ग राज का वारिस बने सुर्ग राज प्राप्त करें जी हाँ ये क्रूस विजय थप से हुआ जब उसमें प्रभु येसु ठोका गया ये क्रूस का विज़े उस समय हुआ जो प्रभु येसु ने जिन लोगों ने उनको ये ऐसे क्रूस दिया उनको शमा करके पिदा परमिश्यों से प्रात्ना करते हैं कि हे प्रभु इन एक शमा कर उस कुरूस का विजय थब राप्त हुआ जब प्रभु येसु इस दर्ते पर उस कुरूस पर मरते हुए प्रभु जब जी उठे थब कुरूस का विजय प्राप्त हुआ मरन का विजय प्राप्त हुआ एक बार एक चर्च में एक आत्मी प्रात्न करने आया तो वहां फादर भी बैटे दे जैसे वो चर्च के अंदर गुशा और प्रात्न करने के लिए इसे रोप रुठा है उसने बाहर निकल गए तो वो देखका फादर को कुछ अजीब सा लगा और फादर ने जल्दी बाहर जाके उनसे पूचा क्या होगे बाई जल्दी निकल गए आप चर्च से तो उसने बुला मैं एक हिंदू बेखती है फिर तो उसने कहा मैंने कही मंदिरों कही सब जगर गया क्योंकि मेरे जिल्दगी में इतनी तारी दुख तकलिफ है इतनी तारी दुख तकलिफ है उसके समाधान अभी तक कुछ नहीं मिल पाया तो मैं सोचा कि छलो मैं भी यहाँ इस चर्च में जाके प्रात्ना करके देख लो ठीक है आप प्रात्ना करें जी दिए उसमें क्या देखा था फिर आप तो जल्दी निकल गए बाहर तो उस विक्ति ने ये कहा मैंने जब चर्च के अंदर गुसा वहां ऐसा एक पिर्दीमा देखा जहां आप लोग ने तने सेंडर में रखा हैं वो मुझसे ज़्यादा दर्द हिसा होते हुए पूरा कून से बहा आएगे एक विक्ति को मैंने देखा तो फादर ने बोला वही है येसु जो इश्वर का पुत्र इस धरती पर आया और मेरे लिए और आपके लिए भी क्रूस पर मरें और फादर ने उनसे ये कहा तुम सिर्फ उसी इश्वर से प्रात्ना करो जो इश्वर तुमारा धर्द समझ सकता है क्योंकि वह भी आपके समान इस दर्दी पर जीए और आपके समान दर्द सहां ताकि आपको भी सुख प्रदान कर सकेंगे इसलिए आप से आपकी दर्द को समझने वाले विक्तियों से सबसे महत्यपूर्ण विक्ति हैं वो जो क्रूस पर मरा पड़ा है आप जाईए आपका दिल उनके सामने कोले वो आपको समादान परदान करेगा आपको शांद़ी परदान करेगा और वो विक्त तिया कर इशर से प्रात्न करते हैं जी हाँ जब प्रभु येसुस दर्थी पर आया हम हर एक को समझने के लिए और हम हरे हर एक को इस सुर्ग्राज प्रधान करने के लिए और वो इशर जानते हैं हमारे दुख तक्लिफ जब हम आज इस क्रूस का विजए का परो मनाते हैं तो हमें भी ये प्रातना करने हैं invite करने के लिए ताकि हमारा cruise भी विजय में बदल जाए हमारा cruise भी ईश्वर की महत के लिए हो जाए यही प्राप नम करते हैं पिदा, पुत्र और पवित्रात्मा के नाम पर आमेन